हेलो फ्रेंड्स, ये भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित सामान्य ज्ञान सवालों का आठवां भाग है। क्वेश्चन 166, कौन सा देश विश्व में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन करता है? ए इंग्लैंड, बी रूस, सी चीन, डी भारत। सही जवाब है सी चीन। क्वेश्चन 167, भारत ने किसके उत्पादन में आत्मनिर्भरता प्राप्त कर ली है? ए खाद्यान्न, बी खाद्य तेल, सी पेट्रोलियम, डी उर्वरक। सही जवाब है खाद्यान्न। क्वेश्चन 168, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी कहाँ स्थित है? A Hyderabad, B Dehradun, C New Delhi, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है हैदराबाद। क्वेश्चन 169, ऑपरेशन फ्लड किस कार्य से संबंधित है? ए गेहूं उत्पादन, बी जल संचयन, सी दुग्ध उत्पादन, डी ये सभी। सही जवाब है सी दुग्ध उत्पादन। क्वेश्चन 170, खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? A Rome, B Geneva, C Paris, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है रोम। क्वेश्चन 171, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान स्थित है? A Jaipur, B Hyderabad, C New Delhi, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है जयपुर। क्वेश्चन 172, किसान क्रेडिट कार्ड योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? ए 1990, बी 1950, सी 1998, डी 2000। सही जवाब है सी 1998। क्वेश्चन 173, भारत में फसलों के सकल क्षेत्रफल में से खाद्यान्नों का क्षेत्रफल है? ए 60 टू 65%, बी 70% से अधिक, सी 50% से अधिक, डी 58%। सही जवाब है बी 70% से अधिक। क्वेश्चन 174, विश्व में दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में भारत का स्थान है? ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी चौथा। सही जवाब है पहला। क्वेश्चन 175, इंद्रधनुषीय क्रांति का संबंध किससे है? ए नीली क्रांति, बी हरित क्रांति, सी श्वेत क्रांति, डी इनमें से सभी। सही जवाब है डी इनमें से सभी। क्वेश्चन 176, भारत में तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? A Andhra Pradesh, B Madhya Pradesh, C Karnataka, D Haryana. सही जवाब है आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन 177, भारत में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है? A Madhya Pradesh, B Haryana, C Andhra Pradesh, D Uttar Pradesh. सही जवाब है D Uttar Pradesh. Question 178, mobile phone का प्रयोग करने वाले लोगों की सर्वाधिक संख्या किस देश में है? A England, B America, C चीन, डी रूस।
सही जवाब है सी चीन। क्वेश्चन 179, विश्व में सेलफोन का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? ए चीन, बी अमेरिका, सी फ्रांस, डी भारत। सही जवाब है चीन। क्वेश्चन 180, केंद्र सरकार के बजट के चालू खाते में व्यय की सबसे बड़ी मद है? ए प्रतिरक्षा व्यय, बी ब्याज भुगतान, सी केंद्रीय आयोजना, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है सी केंद्रीय आयोजना। क्वेश्चन 181, निम्नलिखित प्रत्यक्ष करों में से किस कर से सरकार को अधिकतम राजस्व की प्राप्ति होती है? ए आयकर, बी संपत्ति कर, सी दान कर, डी निगम कर। सही जवाब है डी निगम कर। क्वेश्चन 182, भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में किस घाटे का सबसे अधिक योगदान है? ए राजकोषीय घाटा, बी राजस्व घाटा आय, सी प्राथमिक घाटा, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है राजकोषीय घाटा। क्वेश्चन 183, भारत सरकार के बजट के आंकड़ों में कुल व्यय और कुल प्राप्तियों के बीच अंतर को क्या कहते हैं? ए राजकोषीय घाटा, बी राजस्व घाटा, सी बजटीय घाटा, डी चालू घाटा। सही जवाब है सी बजटीय घाटा। क्वेश्चन 184, निम्नलिखित में से कौन सा एक साधन केंद्र सरकार के राजस्व का स्रोत नहीं है? ए कृषि आयकर, बी उत्पादक शुल्क, सी आयकर, डी कॉर्पोरेट कर। सही जवाब है कृषि आयकर। क्वेश्चन 185, गैर योजना खर्च का सबसे महत्वपूर्ण मद कौन सा है? ए रक्षा, बी उर्वरक सब्सिडी, सी ब्याज भुगतान, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है सी ब्याज भुगतान। क्वेश्चन 186, संपत्ति कर भारत में पहली बार किस वर्ष से लागू किया गया? ए 1997, बी 1957, सी 1982, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है बी 1957। क्वेश्चन 187, संशोधित मूल्य वर्धित कर का संबंध किससे है? ए धन कर, बी उत्पाद शुल्क, सी आयकर, डी बिक्री कर। सही जवाब है बी उत्पाद शुल्क। क्वेश्चन 188, भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? ए दूसरी, बी तीसरी, सी पांचवी, डी दसवां। सही जवाब है सी पांचवी। क्वेश्चन 189, राष्ट्रीय विकास परिषद का पदेन सचिव कौन होता है? ए लोकसभा का महासचिव, बी योजना आयोग का सचिव, सी वित्त मंत्रालय का सचिव, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है बी योजना आयोग का सचिव। क्वेश्चन 190, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? A K C Niyogi, B Mahavir Tyagi, C Amrish Bagchi, D इनमें से कोई नहीं।
सही जवाब है केसी नियोगी। ऐसे ही सामान्य ज्ञान के सवालों को देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल GK With Jyoti को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।